एफएम में न्यूमेरिकल आता है, कभी पूछते हैं Water Droplet में pressure बताइए, कभी पूछते हैं Soap Bubble में बताइए, तो फिर कभी पूछते हैं Air Bubble में बताइए, और या फिर कभी कभार पूछ लेते हैं Jet Formation में बताइए। तो pressure क्या रहता है देखते जाइएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं Water Droplet की। तो Water Droplet में रहता है pressure equal to two sigma upon R. वहीं मैं बात करूं Soap Bubble की, तो Soap Bubble में रहता है फोर सिग्मा अपॉन आर। वहीं हम देखें अगर हम बात करें Air Bubble की, तो Air Bubble में रहता है टू सिग्मा अपॉन आर। और the last one is jet formation. Jet formation में रहता है सिग्मा अपॉन आर। अब देखिए कॉमन चीज़ क्या है, आपका Air Bubble में टू सिग्मा अपॉन आर रहता है और वहीं पर आपका वाटर, Water Droplet में भी टू सिग्मा अपॉन आर रहता है। तो ये दोनों तो हो गए कॉमन, Water Droplet और Air Bubble का। अब रही बात Soap Bubble का, तो Soap Bubble में आप मान लीजिए सबसे ज़्यादा रहता है फोर सिग्मा अपॉन आर, और जेट में आपका कितना रहता है, Jet Formation में रहता है आपका sigma upon R. Thank you.